गांधी के साथ चले आदित्य ठाकरे, संजय राउत ने उन्हें बताया, युवा नेता नेतृत्व सक्षम है। शिवसेना नेता आदित्य ठाकरे ने शुक्रवार को कहा कि वे वैचारिक मतभेदों के बावजूद राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुए, क्योंकि देश में लोकतंत्र और संविधान खतरे में है। शिवसेना नेता आदित्य ठाकरे के शुक्रवार को राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने के बाद राज्यसभा सांसद संजय राउत ने शुक्रवार को कहा कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी और शिवसेना नेता आदित्य ठाकरे दो प्रमुख युवा नेता हैं जो देश का नेतृत्व करने में सक्षम हैं। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री जो शिवसेना के उद्धव ठाकरे गुट से हैं, कुछ समय के लिए गांधी के साथ चले, क्योंकि कांग्रेस नेता का पैदल मार्च राज्य के हिंगोली जिले में प्रवेश किया। आज किसी ने कहा कि दो अलग अलग विचारधारा वाले लोग एक साथ आए हैं, लेकिन वैचारिक मतभेदों के बावजूद देश के लिए मिलकर काम करना ही लोकतंत्र है। हमारे राज्य में और देश में भी संविधान और लोकतंत्र को कुचलने की कोशिश चल रही है। इसके खिलाफ हम सड़क पर उतर आए हैं और यह हमारे लोकतंत्र के लिए एक अच्छा संकेत है। शिवसेना और कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के साथ महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी गठबंधन का हिस्सा है। दो प्रमुख युवा नेता राहुल गांधी और आदित्य ठाकरे भारत जोड़ी के लिए एक साथ चलेंगे और इससे नई ऊर्जा का संचार होगा। दोनों युवा नेता देश का नेतृत्व करने में सक्षम हैं। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जमानत मिलने के बाद जेल से रिहा हुए राउत ने कहा कि शिवसेना भारत जोड़ो यात्रा का हिस्सा थी। उन्होंने कहा, उनके गांधी और ठाकरे में राज्य और देश के लिए काम करने के लिए बहुत ऊर्जा है।